हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल students classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Pakistan का हालत दिन प्रतिदिन बदतर से बदतर होता जा रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि Pakistan की सरकार, सेना और विपक्ष की लड़ाई में अब आम लोगों पर भारी पड़ रहा है। जितने भी आम लोग हैं ना, उस सभी पे जो है सो भारी पड़ रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि Pakistan में महंगाई आसमान छू रही है, लोगों के पास नौकरियां नहीं है, देश कर्ज के हाल में फंसता जा रहा है, लेकिन वहां के सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पे गरीब व्यक्ति सब दिन प्रतिदिन मर रहा है, लेकिन वहां की सरकार को जो है सो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आप लोगों को बता दूं कि Pakistan अगर चाहता तो लोगों की तरक्की के बारे में सोच सकता था, लेकिन आप भली भांति जानते होंगे दोस्तों, उसने सेवा तो सिर्फ अभी तक आतंकी को ही दिया था, हमेशा आतंकी को ही अपना सेवा दिया। अगर वो चाहता तो तरक्की कर सकता था, लेकिन वो कभी नहीं चाहा। वो हमेशा जो है सो आतंकी को ही जो है सो क्या किया तो सेवा करता रहा। आज इसी के कारण वहां के जितने भी लोग हैं ना, भूखे मर रहे हैं। वहां का सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो गया है, जिसका एक यही नतीजा है दोस्तों कि वहां के लोग क्या हो रहे हैं तो भूखे मर रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगभग छह साल पहले एक रैली के दौरान Pakistan के लोगों से बात करने की कोशिश की थी। अपने नरेंद्र मोदी, मैं आप लोगों को बोला था कि नरेंद्र मोदी जो है सो इसके बारे में कभी भी खराब नहीं सोचा होगा, कभी भी गलत नहीं सोचा होगा इसी Pakistan के सरकार के ऊपर। मैं आप लोगों को बता दूं, और ये सौ परसेंट रियली है दोस्तों कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगभग छह साल पहले एक रैली के दौरान Pakistan के लोगों से बात करने की कोशिश की थी। और क्या बात करने की कोशिश की थी, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताता हूं। पीएम मोदी ने उस वक्त कई ऐसे मुद्दों पर बात की, यदि Pakistan कुछ अमल कर लेता तो आज उतने बुरे हालात नहीं रहते जो हालात अभी Pakistan का हो गया है। तो आइए दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता हूं कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है सो इस बयान में जो है सो क्या बोले थे। और ये केवल आपको नहीं, जितने Pakistan है ना, ये सभी Pakistan वासियों को सुनना क्या है, बहुत ही अनिवार्य है। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि नरेंद्र मोदी, पीएम नरेंद्र मोदी सीधा बोल रहे थे उस समय में कि Pakistan को कहा, सीधा बोला और Pakistan को कहा कि आओ Pakistan, हिंदुस्तान तुमसे लड़ने के लिए तैयार है, हिंदुस्तान तुमसे लड़ने के लिए तैयार है। अब आप गलत मत सोचना। देखिए सीधा वो बोले कि हिंदुस्तान तुमसे लड़ने के लिए तैयार है, आओ हम गरीबी को खत्म करने का काम करें, आप अपने देश में गरीबी को खत्म करने का काम करो और हम अपने देश में गरीबी खत्म करने का क्या करते हैं, काम करते हैं। और ये लड़ाई चलते रहने दो, चलते रहने दो, और देखना ये है कि ये सबसे पहले कौन कर पाता है, या तुम कर पाते हो या मैं कर पाता हूं। देखिए सीधा जो है सो चैलेंज दे रहा था। ये सभी Pakistan वासी को जो है सो सुनना क्या है, अनिवार्य है, और ये सभी Pakistan सरकार को भी सुनना अनिवार्य था ये स्पीच को। सीधा जो है सो आओ मैं तुमसे लड़ाई करता हूं, आओ मैं अपने देश के गरीबी को क्या करता हूँ, मिटाता हूँ, तुम भी अपने देश के गरीबों को, गरीबी को मिटाओ और मैं भी जो है सो अपने देश के गरीबी को क्या करूंगा, मिटाऊंगा। और इस लड़ाई में कौन जीतता है। और ये भी कहा कि आओ Pakistan के नौजवान आओ, लड़ाई लड़े हम, हिंदुस्तान से बेरोजगारी को खत्म करने का लड़ाई लड़े हम। इधर मैं लड़ता हूं अपने हिंदुस्तान में, उधर तुम लड़ो अपने Pakistan में। देखते हैं कि इस लड़ाई में कौन जीत पाता है। दोनों आओ लड़ाई लड़े तो बेरोजगारी को खत्म करने का, गरीबी को खत्म करने का, अशिक्षित को खत्म करने का, इस सब का लड़ाई लड़े और देखते हैं कि इस लड़ाई में कौन जीतता है। आप सोचो दोस्तों, आप स्वयं विचार करो कि अगर ये बात अगर पाकिस्तानी अगर सुने रहते तो आज उसे ऐसा हाल नहीं हुआ रहता जिस प्रकार अभी भूखमरी हो गया है, इतना ज़्यादा बेरोजगारी हो गया है, इतना ज़्यादा खाने के लिए तड़प रहा है, इतना ज़्यादा महंगाई हो गया है। ये सब नहीं सुनना पड़ता, ये सब नहीं देखना पड़ता। आप स्वयं विचार करो दोस्तों, क्या नरेंद्र मोदी स्पीच में इन लोगों को कितना ज़्यादा आगे बढ़ाने का मनोबल दिए थे इन्हीं पाकिस्तानियों को, लेकिन ये Pakistan का सरकार माना ही नहीं, इसीलिए अभी ये भुगत रहा है ये।